नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी क्या हमारे इस यूटूब चैनल में जहां आई आज हम सभी जानते हैं कुछ महतोपून जानकारियों को जो हमारे स्वास्ते के लिए बहुत ही जरूरी हैं उपयोगी हैं इनका उपयोग जानते हैं पाचन तंत्र को सही रखने के कोशन मिलता है तो हमारा पाचन तंत्र हैं जो कि अगर पेट में डाइजेशन सही होगा तो ही आपके शरीर को या शरीर के हर एक अंग को सही धंग से कार्य करने के लिए उर्जा मिल पाएगी तो आई जानते हैं कि पाचन तंत्र को आप कैसे सही रख सकते हैं भोजन के तक सीधे बैठना बहतर होता है ताकि पाचक रस भोजन को छोटे-छोटे हिस्सों में बाठ सके और आपका खाना आसानी से डाइजेस हो करके सही से एंजाइम्स दे सके केले आपकी आतों को स्वस्थ रखने में हर्दय की लाई बनाये रखने वाले पोशक तत्व प्रदान क के लिए आवश्यक विटामिन देने में मदद करते हैं इसलिए आपको केले का सेवन करते रहना चाहिए सबता में कम से कम एक दो दिन तो आवश्य ही केले खाते रहें सुबह जागने के बाद गुनगुना पानी पीना काफी लाफकारी होता है आत के सिरे की सफाई करता है नए खुन के निर्माड वजन में कमी और तवचा को चमक देने में सहायता करता है। इसलिए सुबह जगने के बाद पानी अवश्य पीजिए। पाचन तंत्र के स्वास्थ के लिए फलों का रस पिना फलों को काट कर खाने से कम फायदे मन्द है। क्योंकि रस में रेशे की मातरा कम होती है और छिलका बिल्कुल नहीं होता है जिसकी बवज़ा से आपको फायवर नहीं मिल पाता है और जब तक फायवर नहीं मिलेगा लिवर सही धंग से क्लीन नहीं होगा। चाय और कॉफी शरीर में एसिड को बढ़ाते हैं इनके सेवन के पहले एक गलास जल का सेवन करना नुकसान को कम कर सकता है और करता है इसलिए चाय और कॉफी जब भी पीना हो तो आप उससे पहले एक गलास पानी पी लेजे अदरक का प्रियोग सर्दी को रोकने गती संब किनट पहले जल पीना चाहिए पाचन में और वोजन कम करने में यह सहायक होता है बाद में एक घंटे बाद ही पी ना चाहिए धियान रखें भोजन के तुरंत बाद चाय कौफी लेना आपके लिए नुकसान दायक होगा क्योंकि भोजन से लोहता त्वाप के शरीर को नही कार दोस्तों